करा घोल्मरी श्री गुरु महराज कीजे, भुलो साचे दरवार कीजे, भुलो श्री नंगली निवासी रगवान कीजे, भुलो श्री परमहंस द्याल्जी महराज कीजे भ्याद मूलं गुरूर मूर्ति, पूजा मूलं गुरू पदम, मंत्र मूलं गुरूर वाक्य, मोक्ष मूलं गुरू कृपा, भुलिये साचे दरवार की जै, का जिए बोल्ड़ श्री नंगले निवा से भर्गवान की जए, बोलो मॉर्ण श्री परमवंस Tex이 तयाल जी महाराजी की जए, श्री गुरु महराजी की प्यारी सुन्गत कर आपने 25 वाग सुना कर आपने जाना कि श्री गुरु महराजी की निजात्वा कहा दिवास करती है कौन थे आज 26 जन्वरी कर तंत्र दिवस का दिन 26 जन्वरी दिन बुद्वार माग क्रिश्न पक्ष की नौमी दिथी और देखें आज गंतंत्र दिवस है आप सबको गंतंत दिवस की बहुत बहुत शुक कालना है आज बारे बजकर अठाइसमेंट दो बहर से एक बजकर भावन मेंट दो बहर तक राओकाल रहेगा बारे बजकर अठाइसमेंट से एक बजकर भावन मेंट तक कोई भी सुबकाले परारम न करें उससे पूरू या उसके बश्चात करें और आज के अध्याय में आज के 26 पाठ में स्वामी वेरगा नंजी का ग्रहत्याग स्वामी वेरगा नंजी ने घर किस प्रकार छोड़ा कोन थे स्वामी बेयांता नंध जी का वेराग्यत और स्वामी अभेदा नंजी और स्वामी अजुना नंजी का सन्यास याज आज आप बढ़ेंगे सुनेंगे और आई ये प्रारम करते हैं पाठ को श्री स्वामी वेरगा नंजी का ग्रहत्याग श्री महराजी के एक और प्रमुक सेवग थे स्वामी वेरगा नंजी इनका पैला नाम था भक्त दाराराम जी स्वामी वेरगा नंजी बंचपंच से ही धार्मिक व्रति और भक्ति भाव से पूर्ण थे आप लग्की मर्वत के ही निवासी थे आपके उत्तम संस्कारों को देखकर आपके प्रोश में रहने वाले एक विद्वान पंडित धनी राम जी ने आपको सनातन गरंथुका से आपकी मानसिक संतुष्टी रहा होती थी उन्ही दिनों स्री प्रमस देयार जी किया अनुसार शिरी महराजी लग्की मर्वत में पहली बार संसंग परचार के लिए पता रहे और स्वामी वेरागा नंजी शिरी महराजी के दर्सन करने को आए पूर्ण संत्र सद्गुर क दर्सन पाकर इनके मन को तसल्ली हो गई अब मुझे ऐसी मंजल मिल गई आपने स्री महराजी से नाम दाल लेकर अपनी आतम पिपासा को द्रप्त किया और कुछ काल के बाद आप स्री महराजी की शर्णागत हुए और संयास धारन करके स्वामी वेरागा नंजी के नाम से आज संतों के पास आते तो सब हैं लेकिन समर्पित कोई होना नहीं चाहता है एक वह वक्त था कि लोग ठूड़ा करते थे कि हमें कोई गुरू मिल जाए पूंगुरू मिल जाए हम अपना सर्वच्य नोचावर करते हैं आज ही अधिकतर लोग नोचावर होने के लिए नही गुरू का मा लूटने के लिए आते हैं बस ये आसा मेरा बन जाए है ये प्रोपर्टिव मीरी हो जाए इसलिए गुरू की सर्थ में पोश्ते हैं लेकिन उस समय ऐसा नहीं था आज तो आप देखते होंगे आप लोग सुनते भी होंगे कि भला ने संत को मार दिया उसकी इतनी संपत्ती थी संतों के पास संपत्य अपनी कुछ भी नहीं होते लिए सब कुछ समाज का होता है और समाज के लिए ही समर्पित होता है संत ना कहीं कुछ लेका लाते हैं और ना किसी कहीं छोड़कर कुछ जाते हैं यह समाज की संपत्य होती है और संतुतों के वल उसके संड़क्साग होती है। उस मारग पर चलने वाले हैं और औरों को चलाने वाले होते हैं। स्वामी विरागादन जी ने भी एक बार गुरू मिले और हो गयोंके। और कुछी समय में उन्हों को चला भी मिल गया। इसी परकार आगे सुनी स्वामी बे अंतादन जी का मेराग्यत। शिरी माराजी की तनमंधन से सेवा करने वाले शिरी स्वामी बे अंतादन जी का पहला नाम भक्त मूर्चन जी था। आप भी लग्की मर्वत जिराबंदू के रहने वाले थे। जब सिरी सत्वुर्देव जी माराज भक्त साहिग राम जी के लहर लग्की पधा रहे। तो आपने वही हजूर माराजी से गुरु दिक्साले ली कि तुपूर्ण रूप से आप सन्नागत शिरी माराजी के गद्य नसी होने के कुछ समय बाद ही हुए। शिरी स्वामी अभेदा नंजी और स्वामी अजूना नंजी का सन्यास शिरी माराजी के अनन्य प्रेवी स्वामी अभेदा नंजी के सुभ नाम से गुरु दरबार के सभी प्रेवी में भले भाती परिचित है। आपने स्री माराजी से गुरु दिक्सातों सन 1917 में ही लेनी थी इसके बाद गुरु आग्या से आप घर्म में रहकर ही वचना प्यास में ही लगे रहे सन 1920 की सर्दियों में आप भक्त बूल चन जी स्वामी वे अंता नंजी और भक्त भोजा राम जी के साथ स्री चर्णों में टेरी हाजिर हुए और कुछ दिनों के बाद आपने स्री माराजी से प्राट न की कि किरपा करके मुझे अपनी सर्ण में ले लो कई बार मित्ती करने पर स्री माराजी ने इनकी अर्ज मंजूर कर ली और इने अपनी बड़ी भेन आशी बाई जी समयत दर्बार में रख लिया उसी समय से आप स्री माराजी के चर्णों की श्यवा में निरेंतर निमकन रहे स्वामी अजुन्यानन जी भी अपने माता पिता भाईयों सहित श्री माराजी की चर्ण सरण में आए देखे उस समय अकेले ने परिवार सहित सर्णागती होते थे अब यहां देखे स्वामिय अजुना नंजी अपने माता-पिता भायु सहित शिरी महाराजी की चरण सरण में आये बाकत है मेहर चंद जी स्वामिय प्रमात्मा नंजी लाची जिला कोहाट के बड़े भारी शेट ते उन्होंने विश्त्री चरणों में सरवच्छ नोचावर करके परिवार सहीत शिरी सत्गुर्देव जी की सरण ली इनके सुपुत्र स्वामी सब्दा नंजी ने भी सन्याजवेश स्री महाराजी से ही लिया स्वामी शुक धर्मान जी जिनका पहला नाम दोलत राम जी था दर्रा पेजू तैसिल लग्की मर्वत में रहने वाले रास्ते में आप तर्रा पेजु में ठहरे वहीं स्वामी सुक धर्मानंग जी को शिरी माराजी के सुख दर्शन पराप्त हुए सन 1922 में शिरी माराजी लक्की मर्वत के क्रिशन द्वारा में विराज़मान थे उस समय मत आसानंग जी शिरी माराजी के दर्शन करने के लिए आए तो शिरी सद्वुर्द देव जी ने यहफचन परमाया यह मेरी अपनी रूह है इनकी अभी बाला वस्ता थी यह सुक धर्मान जी के अगहाद बचनों को ने समझ सकहे यह सोचने लगे कि मेरा तो सुरी माराजी से कुछ सारे रूत नाता नहीं है फिनों ने मुझे अपने रूप क्यों कहा और कुछ समभाद इने इस आस्वत सत्य का ज्यान हुआ कि गुरू और सिश्य का संबंद रूह आत्मा और सवीर जैसा है श्री महाराजी ने इनको छैगज मल मल और पंजीरी का प्रसाद दे कर बिदा किया इनको सन्याज भेश सन 1928 में मिला इस परकार सीमा प्रांत के हजारों प्रेमी श्री सत्गुर देवजी की पवित्र चरन सरण में आये पूरू में जितने भी भाक्त श्री गुरु महाराजी की सरण में आये सबसरनागती हुए सैपरिवार हुए अपनी समथ संपत्ती को भी गुरु महाराजी के चर्णों में समखपित किया वो ऐसा काल खंड था और आज आज समर्पित होना तो बहुत बड़ी बात है गुरु की सरण में आने से भी कतराते हैं लोग हमें इस विशे में सोचना चाहिए बार बार इस अध्याय को सुंकर हमें ज्ञान पराप्त करना चाहिए कि सरणागती क्या चीज है इतने बड़े बड़े शेट, लाला, सहुकार गुरु की सरण में आये सब कुछ गुरु महराजी को समर्पित करके अपने मात अपिता, भाई, बेहन, परिवाल, उटम, सहित गुरु दरबार में रहने लगें तो हम क्यों नहीं रहतें हमें भी रहना चाहिए, हमें भी द्याग करना चाहिए हमें भी उस मालिक की बंदगह करनी चाहिए, उससे पाना चाहिए यही हमारी जीवन का लक्षे है आज की बाने को मिहीरां दूमा वुलीये साच्चे दरबारी कीजे व्लो स्री नगली निवासी भ्रगवानी कीजे व्लो स्री प्रमहन सुद्याल जी महराजी कीजे